अगर जो अच्छी ब्रीड की बच्ची आप तैयार कर रहे हैं तो ये समझ लीजिए वो फ़र्स्ट लैक्टेशन में आपको 25 से 30 लीटर का, लेकिन इसमें सात आठ बच्चियाँ ऐसी हैं जो डब्ल्यू डब्ल्यू एस की भी हैं।
जी। जी, जी। जी, जी।
हाँ इतना इतने टाइम थोड़ा ठंडक की वजह से सिकड़ी हुई है सर, दिन की बच्चियाँ आई है स्ट्राइकर की।
जी, जी, बिल्कुल। जी।
ठीक है सर, वो वो है, वो पाइपर की है एबीएस पाइपर की है। ये विशाल जी हैं, विशाल सिंह जी ने उन्होंने हमें सीमन दिया था इसका।
जी, जी। जी।
इसको रिप्लेस करने के लिए एक अलग से ये प्रोडक्ट आया है सेरवाल कंपनी का।
जी।
तो हम धीरे धीरे मतलब टेन परसेंट करके बढ़ाते बढ़ाते मतलब लगभग मान के चलिए पंद्रह से बीस दिन में हम टोटल इनको मिल्क रिप्लेसर पे ले आते हैं।
जी।
और उसका रिज़ल्ट अच्छा है। विजय विश्वकर्मा जी के थ्रू हमारी डील होती है तो
जी। नमस्कार मित्रों, nai krishi darshan में आपका स्वागत है और आज मैं पहुंच चुका हूं raghav dairy फार्म जो उत्तर उत्तर प्रदेश के Basti जिले में है और ये काफ़ी मॉडर्न डेयरी फार्म है और इस डेयरी फार्म पर जो है अच्छी अच्छी नस्ल की जो है बच्छियाँ तैयार की जाती है। तो इनको कैसे तैयार किया जाता है, कौन कौन सी नस्ल की बच्छियाँ यहाँ पर तैयार की जा रही है, इनके खाने के लिए, इनको खाने के लिए क्या क्या दिया जाता है, डिवॉर्मिंग कितने महीने पर कराया जाता है, फीड जो है कितना दिया जाता है, सारा कुछ हम आपको इस वीडियो में जानकारी देंगे। उसके पहले मैं कहूंगा कि यदि आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो कृपया इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि इस तरह की नई नई जानकारी आपको इस चैनल पर मिलता रहे।
नमस्कार सर। नमस्कार।
हम आपके पास देख रहे हैं सर काफ़ी अच्छी अच्छी नस्ल की जो है बछिया तैयार हो रही है सर और इस तरह की बछिया जो है काफ़ी कम जो है डेयरी फार्म पर देखने को हमें मिलता है, क्योंकि बहुत सारे डेयरी फार्म पर हम लोग विजिट करते हैं तो और बहुत सारे लोग जो है अपने फार्म पर बछिया नहीं तैयार करते हैं। उनका मानना है कि जितना में हम bachhiya taiyar करेंगे, जितना उसका कॉस्टिंग गिरेगा, उतना में हम गाय खरीद लेंगे।
बिल्कुल सर। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
तो इसको आप कितना सही मानते हैं वो थोड़ा हमारे दर्शकों के साथ शेयर कर दीजिए।
देखिए सर, एक अच्छी नस्ल की बछिया तैयार करने में खर्चा तो रहता है, लेकिन यह है कि अगर आप उसको अपने अकॉर्डिंग अपने एनवायरनमेंट में तैयार कर रहे हैं तो इसका रिजल्ट बहुत अच्छा रहता है।
जी, जी। जी। जी।
और घर की तैयार हुई बछिया का रिजल्ट आपको लास्ट तक मिलेगा। और अगर जो अच्छी ब्रीड की बछिया आप तैयार कर रहे हैं तो ये समझ लीजिए वो फ़र्स्ट लैक्टेशन में आपको 25 से 30 लीटर का वो उनका मिल्किंग वो रहेगा।
जी। जी, जी।
अच्छा, इसमें जो हमारे पास है एबीएस और डब्ल्यू डब्ल्यू एस का ही मतलब वो है, और काफी बछिया तो इसमें जो आप देखेंगे वो हमारे बुल की ही हैं, लेकिन इसमें सात आठ बछिया ऐसी हैं जो डब्ल्यू डब्ल्यू एस की भी हैं।
जी, जी। जी, जी।
हाँ, इतना इतने टाइम थोड़ा ठंडक की वजह से सिकड़ी हुई है सब।
जी, जी, बिल्कुल, बिल्कुल सर।
हाँ, बाकी इसमें हम काफी स्टार्टर देते हैं शीतल का, और इनको मिल्क रिप्लेसर सरवाल कंपनी का मिल्क रिप्लेसर भी हम देते हैं पाँच लीटर दोनों टाइम में।
जी। जी, जी। जी।
इनको हम फीड कराते हैं, मदर फीडिंग भी इनकी चलती है, और हरा चारा भी इनको दिया जाता है, साइलेज भी थोड़ा थोड़ा अब हम इनको स्टार्ट किए हैं।
जी।
और इनको ओपन ही हम रखते हैं, इनको हम बांधते नहीं हैं।
तो इस बाड़े में सर कितने महीने के बछिया रखते हैं?
इसमें इसमें सर पाँच महीने से लेके जीरो मतलब from zero to five months की बछिया है हमारे पास।
जी, जी। तो दो तीन थोड़ा नस्ल बता देते सर कि किस किस नस्ल, कौन से आपके जो बुल है abs brut का।
सर, सर देखिए वो abs broot का ही है, वो जो दोनों बच्चे बैठे हुए हैं, ये abs broot का है।
जी जी। जी जी।
वो ये देखिए सर, ये स्ट्राइकर की है, एबीएस स्ट्राइकर की, ये नई ब्लैक वाली है ये ये अभी हाँ अभी चार दिन की बछिया है ये, ये चार दिन की बछिया है ये स्ट्राइकर की।
जो बैठी ये वाले अभी चार दिन की ही है। जी।
ठीक है सर, वो वो है, वो पाइपर की है, एबीएस पाइपर की है। ये विशाल जी हैं, विशाल सिंह जी ने, उन्होंने हमें सीमन दिया था इसका।
जी जी। जी जी।
और बाकी मिक्स में है, इसमें डब्ल्यू, हमारी दो बच्चियाँ बहुत अच्छी थी, डब्ल्यू डब्ल्यू एस की, वो एक्सपायर कर गई।
जी जी।
हाँ मतलब थोड़ा सा एक कुत्ता घुसाया था, उसने काट लिया था, ड्यू टू that वो एक्सपायर कर गई थी।
जी जी।
और एक हम बुल भी तैयार कर रहे हैं, हाँ एक बुल भी तैयार कर रहे हैं।
जी अच्छा ये वाला कि ये मतलब किस नस्ल का बुल है सर?
ये मतलब हमारे ही इसका है, हमारे एबीएस का ब्रूट का ही है ये।
abs broot का उस उसी का ये बछ बछड़ा है।
जी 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 जी।
ये कितने महीने का हुआ सर?
ये हमारे ख्याल से साढ़े पाँच पाँच महीने का हुआ होगा सर।
साढ़े पाँच महीने का।
जी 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 जी।
तो इन लोगों को जो है सर डिवॉर्मिंग कितने महीने पर करा?
तीन महीने पे सर।
तीन महीने पर।
हाँ तीन महीने पे।
जन्म ले, ले जन्म के बाद तीसरे महीना।
नहीं, ज, जैसे पैदा हो तो मेरे हिसाब से पंद्रह दिन पे इनको डिवर्मिंग एक बार करा देनी चाहिए। पहले तो हम करते हैं पचास एम एल या सौ एम एल, जैसे जैसे उसकी ग्रोथ होती है, हम कड़ुआ तेल वो हम करवाते हैं, फिर पंद्रह से बीस दिन के बीच में हम डिवर्मिंग करा देते हैं, उसके बाद थर्टी डेज पे इनकी प्रॉपर डिवर्मिंग होती है।
जी जी। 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 और जो मिल्क रिप्लेसर आप सर देते हैं सेरवाल कंपनी का, तो एक बछिया को कितना दोनों टाइम मिला करके?
जी जी। देखिए होता क्या है सर, मिल्क रिप्लेसर मतलब यही होता है कि जैसे डेयरी में
जी।
मान लीजिए दूध की कॉस्टिंग हमारी पचपन है, तो उसी चीज़ को कि हमारे गाय का दूध बिक जाए और उसको रिप्लेस करने के लिए एक अलग से ये प्रोडक्ट आया है सेरवाल कंपनी का, तो हम धीरे धीरे मतलब टेन परसेंट करके बढ़ाते बढ़ाते मतलब लगभग मान के चलिए पंद्रह से बीस दिन में हम टोटल इनको मिल्क रिप्लेसर पे ले आते हैं और उसका रिजल्ट अच्छा है।
जी जी। जी जी। जी। जी।
मतलब हाँ रिजल्ट बहुत अच्छा है मिल्क रिप्लेसर का।
रिजल्ट अच्छा है।
ये फ्रांस की कंपनी है।
जी जी।
हाँ तो विजय विश्वकर्मा जी के थ्रू हमारी डील होती है, तो वो मतलब बहुत अच्छा रिजल्ट है उसका।
जी जी। जी तो उसका एक लीटर मिल्क तैयार करने में क्या कॉस्टिंग पड़ जाता होगा सर?
लगभग बाईस रुपए सर, बाईस से पच्चीस रुपए।
बाईस रुपया में एक, माने मैक्सिमम पच्चीस रुपया,
हाँ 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 बस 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 बस, उससे ज़्यादा नहीं पड़ता है।
यानी कि पच्चीस रुपया में एक लीटर दूध जो है तैयार हो जाता है।
बिल्कुल बिल्कुल, हम डेढ़ सौ रुपए में एक अच्छी फीड करा देते हैं इनको दिन भर में।
जी जी। तो दूध के बाद फीड, जो फीड पर कितने दिन के बाद लाते हैं सर, या कितने महीने के बाद?
फीड नॉर्मली तीन महीने पे लाना चाहिए।
तीन महीने पर।
हाँ कम से कम तीन महीने इनको आप काफ स्टार्टर पे और काफ ग्रोवर पे और साथ में मदर फीड है तो ठीक, नहीं तो फिर मिल्क रिप्लेसर से आप इसको फीड कराते रहिए।
जी जी। तो जो काफ स्टार्टर देते हैं सर तो वो तीन महीना के बाद देना शुरू कर देते हैं।
काफ़ी स्टार्टर हम मतलब मान के चलिए सर एक हफ़्ते से स्टार्ट कर देते हैं थोड़ा थोड़ा हाँ सौ सौ ग्राम करके हाँ हाँ।
एक हफ्ते से थोड़ा थोड़ा खाने लगते हैं। और तीन महीने के बाद कितना इन लोगों को देना चाहिए सर?
अब एक एक किलो करके फिर वैसे बढ़ाते जाते हैं जैसे जैसे इनकी स्टेज बढ़ती है वैसे वैसे बढ़ाते जाते हैं।
एक एक किलो। जी जी। आपके पास जो है फार्म पर कई सारी बछिया तैयार होकर के गाय भी बनी हुई है, तो अगर सही से खान पान रखा जाए तो कितने महीने पर हीट में आ जाती है?
बिल्कुल बिल्कुल सर, लगभग चौदह से पंद्रह महीने पे नॉर्मली अच्छी मतलब देखिए होता क्या है नॉर्मली लोग ग्यारह महीने बारह महीने पे भी हीट में आ जाती हैं, लेकिन वो एआई आपको नहीं करानी चाहिए, थोड़ा सा स्ट्रांग हो जाए वो तो चौदह महीने पंद्रह महीने मैक्सिमम सोलह महीने पे एआई करा देनी चाहिए।
जी जी। जी जी। जी। और एक बछिया को तैयार करने में सर एवरेज क्या कॉस्टिंग पड़ जाता होगा?
लगभग चालीस से पैंतालीस हजार रुपए साल भर का सर इनका खर्चा रहता है।
चालीस से पचास हज़ार।
जी जी जी।
तो बच्चा देने में तो लगभग दो साल पार कर जाता हो।
हाँ दो साल मान के चलिए, सोलह महीने पर अगर जो एआई हम करा रहे हैं तो दो साल के ऊपर ही जाती हैं।
जी, यानी कि पचहत्तर अस्सी हज़ार रुपया एक बछिया तैयार करने में।
खर्चा आ जाता है, बट ये है कि वो आपकी इन हाउस प्रोडक्ट रहता है, तो एक तरीके से समझिए वो रिजल्ट अच्छा रहेगा।
जी जी। जी जी।
आप कहीं से खरीद के लाओगे, आज आप मार्केट में चले जाइए, पंद्रह लीटर सोलह लीटर गाय का जो रेट है उसकी भी कोई गारंटी नहीं है कि वो ठीक से सर्वाइव करेगी आपके यहाँ नहीं।
जी जी। जी। जी।
सत्तर हजार पचहत्तर हजार अस्सी हजार रुपए रेट है, ब्रीड का कोई गारंटी नहीं है।
जी जी। तो चलिए, इतनी महत्वपूर्ण जानकारी हमारे दर्शकों के साथ साझा किए सर, इसके लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद sir.
Thank you sir.